नमस्कार, Hindi Learning चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan आपकी अध्यापिका Hindi Learning चैनल पर लेकर आई है Kshitij Bhag 2 Class 10 के स्टूडेंट्स के लिए, Course A के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 1 पद। जी हाँ, सूरदास जी द्वारा रचित पद का MindMap और MCQs. ओके, इजी एक्सप्लेनेशन देखनी हो, क्वेश्चन आंसर देखने हो, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, क्योंकि ये चैप्टर ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है। MindMap इसका अपलोडेड नहीं है। MindMap आज अपलोड करने जा रही हूँ और बच्चों को MindMap के जरिए मैं पाठ पूरा समझाने जा रही हूँ। तो हर बच्चा ध्यान से MindMap के जरिए इस पाठ को समझ ले, सुन ले, ताकि पाठ में से कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जाए तो बच्चा कोई भी प्रश्न देने से चूके ना। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं सूरदास के जीवन परिचय से। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि सूरदास जी कौन है। तो आपको पता है कृष्ण मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं हमारे सूरदास जी। हिंदी के भक्ति काल के महान कवि हैं कौन? सूरदास जी। श्री कृष्ण के अनन्य उपासक हैं कौन? सूरदास जी। ब्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं कौन? सूरदास जी। तो सबसे पहला पॉइंट है भक्ति काल की सगुन भक्ति धारा की कृष्ण मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि। अब पहले बच्चों को यही पता होना चाहिए ये भक्ति काल क्या है, राइट। तो आपको बता दिया जाए जो हमारा हिंदी लिटरेचर है, जो हमारा हिंदी साहित्य है, उसकी विकास यात्रा के चार खंड हैं, यानी कि उसको चार कालों में डिवाइड किया गया है। आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। बताइए हिंदी साहित्य को कितने भागों में बांटा गया बच्चों? चार कालों में। वो काल कौन कौन से हैं? आदिकाल से शुरू हुआ है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। ओके, अब बताइए आदिकाल में क्या क्या होता था वो सुन लेते हैं। तो जो आदिकाल है इसमें आपको जितनी भी काव्य रचनाएं मिलेंगी उसमें वीरता की, इतिहास से रिलेटेड, योद्धा लोग जो होते हैं, या संरक्षक जो होते हैं, या राजा की मृत्यु के बाद जो शोक व्यक्त करने के लिए काव्य लिखे जाते हैं, उनके बारे में मिलेगी। उसके बाद भक्ति काल, तो भक्ति काल का रामचंद्र शुक्ल जी जो शुभारंभ मानते हैं वो 1375 से मानते हैं और इस काल को भक्ति का स्वर्ण युग भी कहा गया है। और इस काल में संत कबीर, जायसी, तुलसीदास, सूरदास, इन सब ने अपनी रचनाएं लिखी थी। फिर रीतिकाल, और रीतिकाल में जब अलंकार आ गए, रस आ गए, एक एक दोहे में जब हमने इन उदाहरणों को देखना शुरू किया तो वो रीतिकाल की विशेषता कहलाई। और रीतिकाल के कवि थे बाम, दंडी, मम्मट, विश्वनाथ, ये सारे आचार्य जो थे वो हिंदी साहित्य को रीति ग्रंथ रीति ग्रंथ प्रदान कर गए। आई बात आधुनिक काल की, तो आधुनिक काल में राष्ट्रीय भावना का विकास हुआ और आधुनिक काल जो है इसमें खड़ी बोली यूज की गई। ओके, तो समय के साथ साथ गद्य और पद्य दोनों में ही खड़ी बोली का पर्याप्त विकास हुआ, वो सिर्फ आधुनिक काल में हुआ। तो पता चल गया आपको।
क्या पता चला आपको? पता चला कि हिंदी साहित्य के काल कितने हैं और हर काल की क्या इंपॉर्टेंस है और हर काल में क्या क्या काव्य रचनाएं हुई। अब बात करते हैं, यहाँ पर लिखा है भक्ति काल की सगुन भक्ति धारा। तो भक्ति धारा भी दो हैं, निर्गुण और सगुन। अब सगुन भक्ति का अर्थ क्या होता है? जिसमें हम ईश्वर के गुण को, आकार को देखकर उनकी पूजा करते हैं, ठीक है। ब्रह्मा के दो अवतार हैं, राम और कृष्ण के उपासक, वो सबके हृदयों में बसते हैं। और निर्गुण में क्या है? निर्गुण में हम रूप रंग आकार नहीं देखते परमात्मा का। हिंदू ग्रंथों में ईश्वर के निर्गुण और सगुण रूप दोनों और उनके उपासकों के बारे में बताया गया, लेकिन निर्गुण उपासना पद्धति में ईश्वर के निर्गुण रूप की उपासना की जाती है। यानी कि जब हम मानते हैं ईश्वर अनादि है, अनंत है, ना जन्म लेता है ना मरता है, तो इस विचारधारा के साथ जब पूजा पाठ करते हैं तो कृष्ण मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि। अब कृष्ण मार्गी शाखा यानी कि जिन भक्त कवियों ने विष्णु के अवतार के रूप में कृष्ण की उपासना को अपना लक्ष्य बनाया, वो कृष्ण काव्यधारा के कवि कहलाए और उनमें प्रतिनिधि कवि हमारे सूरदास जी ही हैं। और सूरदास जी जो हैं, इनके जो गुरु थे वो थे वल्लभाचार्य जी, ठीक है। जीवन काल सूरदास जी का देख लेते हैं, 1478 से 1583 के बीच में स्वीकार किया जाता है। ओके, 1478 से 1583 के बीच में। और इनका जन्म हुआ कहाँ बच्चों? दिल्ली के निकट बल्लभगढ़ के पास सीही गांव में हुआ। ये आपको पता होनी चाहिए छोटी छोटी चीजें। कहा जाता है कि सूरदास जन्मांध थे, यानी कि जन्म से ही अंधे थे, लेकिन इन्होंने ऐसी ऐसी बाल लीलाओं का वर्णन किया है, लगता नहीं कि सूरदास जी जो है वो जन्म से अंधे थे। और सूरदास के गुरु हैं महाप्रभु बल्लभाचार्य जी। और गुरु से मिलने से पहले सूरदास जी थे प्रभु का जो गुणगान करते थे वो विनय के पदों में करते थे, ठीक है। अपने गुरु के कहने पर इन्होंने क्या किया, अपने बाकी बचे जीवन में पदों द्वारा भगवान श्री कृष्ण की बाल लीला का वर्णन करना शुरू किया, गोपियों की विरहा का वर्णन शुरू किया। सूर सागर जो इनकी सूरदास जी की जो रचनाएं हैं या प्रमाणिक ग्रंथ हैं, वैसे तो पांच है, लेकिन तीन के बारे में चर्चा की गई है क्योंकि बच्चे आप छोटे हो टेंथ क्लास के, बाकी एमए स्टैंडर्ड में ये चीज़ें बात डिस्कस होती हैं। सूरदास के पांच ग्रंथ है टोटल, जिसमें से तीन के बारे में आपको अभी बताया जा रहा है, वही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सूरसागर, सूरदास की सबसे प्रसिद्ध रचना है सूरसागर, जिसमें सवा लाख पद थे, लेकिन अब सिर्फ सात आठ हजार पद ही मिलते हैं। दूसरा है सूरसारावली और तीसरा है साहित्य लहरी, जिसमें आपको कूटपद मिलेंगे। कूटपद होते हैं जिसके अर्थ हमें जल्दी समझ में ना आए। ओके, तो यहाँ तक हमने समझ लिया सूरदास जी का जीवन परिचय, जिसमें से आपको कुछ भी नहीं भूलना चाहिए। सूर के भ्रमर गीत से चार पद लिए गए हैं और भ्रमर गीत का प्रारंभ, और ये तीन पॉइंट लास्ट के अभी डिस्कस नहीं हुए हैं। तो सूर के भ्रमर गीत से चार पद जो लिए गए हैं वो आपके सूरदास के पद बने, ठीक है। आपको पता है भ्रमर गीत क्या होता है? तो भ्रमर गीत शब्द जो है वो भ्रमर और गीत दो शब्दों के मेल से बना है। भ्रमर छह पैरों वाला एक कीड़ा होता है जिसका रंग होता है काला, इसे भंवरा भी कहते हैं।
और गीत गाने का पर्यायवाची होता है। तो भ्रमर गीत का अर्थ क्या निकला? भंवरे का गान, यानी कि भंवरे को लक्ष्य करके लिखा गया जो गान है वो भ्रमर संबंधी गान कहलाता है, राइट। जब गोपियां व्याकुल होकर उद्धव से कृष्ण के बारे में बात करती हैं, उनके बारे में जानने को उत्सुक होती हैं, तो उद्धव जो है वो निराकार ब्रह्मा की बातें करने लग जाता है। गोपियां खींच जाती हैं इसे, खींची हुई गोपियां उन्हें काले भंवरे की उपमा दे देती हैं। ओके, तो ये जो सौ पदों का समूह था वो भ्रमर गा, भ्रमर गीत कहलाया, भ्रमर गान कहलाया और उद्धव संदेश भी इसे कहा जाता है। और यहाँ सूरदास के भ्रमर गीत से सिर्फ चार पद लिए गए हैं। कृष्ण ने मथुरा जाने के बाद स्वयं ना लौटकर उद्धव के जरिए गोपियों के पास संदेश भेज दिया था। उद्धव ने निर्गुण ब्रह्मा का उपदेश दे दिया, निर्गुण योग का उपदेश दे दिया, गोपियों की विरह वेदना को शांत करने का प्रयास किया। लेकिन गोपियां जो थी वो ज्ञान मार्ग की बजाय प्रेम मार्ग को ज्यादा पसंद करती थी, इसलिए उन्होंने उद्धव का शुष्क संदेश जो था वो पसंद ना किया। तभी वहां पर एक भोरा आ पहुंचा, यहीं से भ्रमर गीत का प्रारंभ होता है। ठीक है, तो गोपियों ने जो भ्रमर के बहाने उद्धव पर व्यंग्य बाण छोड़े, उससे ये चारों पदों में हमें मिल जाएगा कि क्या क्या गोपियां जो है वो श्री से उद्धव से कह रही हैं। सूरदास वात्सल्य श्रृंगार रस के सर्वश्रेष्ठ कवि तो हैं ही। तो आइए पहले पद में क्या बताया गया है। तो सूरदास के जीवन परिचय के बाद प्रथम पद डिस्कस होने जा रहा है। प्रथम पद में तीन पॉइंट है, उद्धव पर व्यंग्य, उद्धव की तुलना, तीन पॉइंट हैं आपके, उद्धव पर व्यंग्य, उद्धव की तुलना और गोपियों की स्वयं तुलना। अब उद्धव पर क्या क्या व्यंग्य किए गए वो बताया गया है कि गोपियां जो हैं वो कृष्ण के मित्र उद्धव पर व्यंग्य करती हैं कि हे उद्धव तुम तो बड़े भाग्यशाली हो। गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहना कि तुम बड़े भाग्यशाली हो, कैसे? कृष्ण प्रेम के धागे में ना बंधना, तुम तो कृष्ण के पास रहे फिर भी प्रेम रस में नहीं डूबे, तुम तो तुम तो कृष्ण प्रेम से सर्वथा अछूते ही रह गए। कृष्ण के प्रति अनुराग उत्पन्न ना होना, कृष्ण के पास रहकर भी तुम्हारे मन में कृष्ण के प्रति प्यार पैदा नहीं हुआ। प्रेम नदी में पैर ना डुबोना, तुम्हारी दृष्टि कृष्ण सौंदर्य पर ना पड़ी, गोपियों का ऐसा कहना, ऐसा कहना कि तुम तो कैसे हो। उद्धव पर व्यंग्य जो किए गए कि तुम्हारी तो दृष्टि जो है कृष्ण के पास रहकर भी कृष्ण प्रेम पर नहीं पड़ी है, तुम तो अलिप्त रह गए कृष्ण प्रेम से। उद्धव की तुलना किससे की गई? उद्धव की तुलना की गई कमल के पत्ते से, जो पानी के अंदर तो रहता है लेकिन पानी से ऊपर ही रहता है। फिर तुम भी कृष्ण के साथ रहे लेकिन उनके प्रेम से अलग रहे। ओके, तुम्हारे शरीर पर कृष्ण प्रेम का कोई दाग ही दिखाई नहीं देता। गोपियां उद्धव पर व्यंग्य करते एक और उदाहरण देती हैं कि जिस प्रकार जल के बीच रहते हुए तेल की गागर पर पानी की एक बूंद नहीं टिकती, तुम पर भी कृष्ण प्रेम की कोई बूंद नहीं तो उद्धव, तुमने तो प्रेम की नदी में कभी पैर डुबोया ही नहीं, तुम्हारी दृष्टि तो कभी उन पे पड़ी ही नहीं, तुम उनके रूप पर कभी मुग्ध हुए ही नहीं। तो गोपियां अपनी स्थिति स्पष्ट कैसे करती हैं? गोपियों की स्वयं तुलना की गई कि हम तो बड़ी भोली वाली हैं, अबला हैं, कृष्ण प्रेम में इस प्रकार डूबी पड़ी हैं जैसे चींटी गुड़ में पक जाती है। तो गोपियों का व्यंग्य यह है कि उद्धव कभी कृष्ण के प्रेम के धागे में नहीं बंधे, इसलिए वे विरह वेदना का अनुभव नहीं कर सकते। ओके, तो ये था हमारा प्रथम पद। जब आप प्रथम पद की एक्सप्लेनेशन सुनोगे, मेरे चैनल पर लिंक दिया गया, मैं इस वीडियो के नीचे देने जा रही हूँ, इतनी ईजी एक्सप्लेनेशन आप और कहीं नहीं सुन सकते। ओके, तो आप वहाँ पे समझ लीजिएगा पूरी वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन, जो भी इस एक एक लाइन का मीनिंग है। ओके, प्रथम पद के बाद दूसरा पद आया। अब दूसरे पद में क्या बात की गई है? गोपियों की अभिलाषा और आशा की, कि गोपियां खुद स्वीकार करती हैं उनके मन की अभिलाषाएं जो है वो मन में दबके रह गई, वो कृष्ण के सामने अपने प्रेम को जाहिर ही नहीं कर पाई, उनसे प्रेम की बात कह ही नहीं पाई। अब वो सोच रही हैं कि लोग पता नहीं ऐसे कैसे कर लेते हैं, हम तो उनके आने की प्रतीक्षा कर करके अपने तन मन की व्यथा को सहन कर रही हैं, कृष्ण पीड़ा को व्यक्त ही नहीं कर पा रही हैं, कृष्ण आगमन में तन मन की व्यथा सह रही हैं, योग संदेश से विरह पीड़ा में जल रही हैं, और तुम ऊपर से हम तो इंतजार कर ही रही हैं, उद्धव से कह रही हैं तुमने हमें आकर योग का संदेश सुना दिया। इसे सुनकर तो हम गोपियां विरह की आग में और जली जा रही हैं, हम तो पहले से ही वियोग में थी, लेकिन तुम्हारा ये जो योग का उपदेश है इन्होंने इसने तो हमें भस्मी कर दिया एक तरह से। उसके बाद मर्यादा पालन ना होना, तो बताया गया कि कृष्ण ने अपनी मर्यादा पालन नहीं की। ओके, कृष्ण ने अपनी मर्यादा का पालन कैसे नहीं किया कि गोपियां श्री कृष्ण से गुहार लगाना चाहती थी, उनसे अपने दुख को कम करने की प्रार्थना करना चाहती थी, लेकिन गोपियों की विरह व्यथा बढ़ने का कारण था कि कृष्ण के मित्र उद्धव वो ब्रज में आ गए योग का संदेश लेकर। इसे सुनकर गोपियां और बेचैन हो गई। तो गोपियों के जीवन का आधार कवि ने कृष्ण के लौटकर आने की अवधि को बताया। ये अवधि इंतजार की अवधि थी जो कभी समाप्त नहीं हुई। ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया है कि कृष्ण ने अपनी मर्यादा का पालन बिल्कुल नहीं किया, क्योंकि कृष्ण लौट कर नहीं आए, है ना, तो उन्होंने अपनी मर्यादा का पालन नहीं किया। दूसरा, फिर गोपियों ने भी अपनी मर्यादा का पालन नहीं किया, नष्ट कर दी मर्यादा और विरह पीड़ा में जल रही हैं आज भी। प्रेम धारा के स्थान पर योग संदेश भेज दिया कृष्ण ने। अब गोपियां कह रही हैं धैर्य धैर्य कैसे धारण करें, हमारी कोई मर्यादा बची ही नहीं है अब तो। तृतीय पद, अब तृतीय पद में क्या बताया गया है? एकनिष्ठ प्रेम। अब गोपियां एकनिष्ठ प्रेम की बात कर रही हैं यहाँ पर। अब एकनिष्ठ प्रेम होता है जो टिका रहता है, ये नहीं कि इधर उधर मन व्यथित होता रहे हमारा। तो गोपियां उद्धव से कहती हैं हमारे कृष्ण तो हमारे लिए कैसे हैं, हारिल पक्षी के समान। अब हारिल क्या होता है? एक पक्षी होता है जो सदैव अपने पंजों में एक लकड़ी लिए रहता है। गोपियां भी स्वयं को अपने उसी हारिल पक्षी के समान मानती है, क्योंकि उनका आश्रय क्या है? कृष्ण। कृष्ण उनकी लकड़ी है।
तन मन से हर पल कृष्ण को रटना, कहता कि जो गोपियां हैं अपने प्रिय कृष्ण को हर पल रटती रहती हैं, सोते जागते, दिन में रात में, बस कृष्ण कृष्ण की रट लगाती रहती हैं। कड़वी ककड़ी के समान योग संदेश की तुलना की गई है दो चीजों से, याद रखना, एक कड़वी ककड़ी और एक बीमारी। तो कहा गया कि जो योग का संदेश जो उद्धव लेकर आया है ना, उसके लिए उन्होंने बताया कि गोपियों को योग का संदेश कड़वी ककड़ी के समान लगता है। क्यों? क्योंकि कड़वी ककड़ी को खाया नहीं, निगला नहीं जा सकता। उसी तरह गोपियों के लिए योग का जो योग को स्वीकार करना है वो भी बड़ा मुश्किल है। योग की आवश्यकता, अब बताया गया है कि योग की जो आवश्यकता है, उद्धव तुम तो, और दूसरा योग संदेश एक बीमारी भी बताया कि उद्धव को गोपियां कह रही हैं तुम तो हमारे लिए ऐसी बीमारी ले आए हो जो हमने ना कहीं देखी है ना कहीं सुनी है। और इसलिए जो योग की आवश्यकता है वो उनको है जिनका मन चक्री के समान घूमता रहता है। ठीक है, इसे उन्हीं को सौंप दो जिनका मन चक्री के समान घूमता है। हम तो पहले से कृष्ण के प्रति एकनिष्ठ प्रेम बनाए हुए हैं, हमारा मन जो है वो भ्रमित नहीं है जो इधर उधर होता रहे। तो गोपियां उन लोगों के लिए कह रही हैं जो योग का संदेश है जिनके मन चक्री के समान घूमते हैं, अस्थिर रहते हैं, क्योंकि योग जो है वो मन को स्थिर करता है, स्टेबल करता है। अब है चतुर्थ पद। अब चतुर्थ पद में क्या बताया गया है कि राजनीति के साथ राज धर्म भी पालनीय होता है। तो गोपियों के बारे में आपको इन पदों में जानकारी मिलेगी कि गोपियां भी राजधर्म और राजनीति का अंतर समझती हैं। वो राय धर राय वो राजा से क्या चाहती हैं? राय धर्म पालन की अपेक्षा। राजा का धर्म क्या होता है? कि वो प्रजा को सताए ना, प्रजा के हित का ध्यान रखे, है ना। तो गोपियां भी चाह रही हैं वो कृष्ण जो हैं वो उनका ध्यान रखें, लेकिन उन्होंने तो योग का संदेश उल्टा भेज दिया। राजधर्म और राजनीति का अंतर बखूबी जानती हैं। पहले के लोगों की विशेषता बताई गई है। अब गोपियां कह रही हैं जो पहले के लोग होते थे बड़े भले होते थे, हमेशा परहित के लिए भागे चले आते थे, दूसरों का हित करने के लिए। फिर कृष्ण पर व्यंग्य किया गया, गोपियां कृष्ण पर व्यंग्य कर रही हैं कि अब उन्होंने राजनीति पढ़ ली है, पॉलिटिक्स पढ़ ली है, राजनीति शास्त्र पढ़ ली है, पहले से तो चतुर थे ही, अब ग्रंथ पढ़ के और भी चतुर हो गए हैं। मधुकर शब्द का प्रयोग आपको इस काव्यांश में जब मिलेगा तो वो उद्धव के लिए किया गया है। वैसे तो मधुकर भौरे को कहते हैं, और दोनों में समानता होने के कारण इस शब्द का प्रयोग जो है वो किसके लिए किया गया है? उद्धव के लिए। ओके, पद की भाषा आपको पता ही है, ब्रज भाषा है। काव्यांश में तत्सम शब्द मिलेंगे, संस्कृत के देशज शब्द मिलेंगे आपको, ब्रज भाषा मिलेगी, संबोधनात्मक शैली, ये सारी संबोधनात्मक गोपियां उद्धव को संबोधन ही तो कर रही हैं, है ना। उसके बाद वियोग श्रृंगार रस मिलेगा, क्योंकि विरहाग्नि में जल रही हैं गोपियां। अलंकारों के प्रयोग मिलेंगे आपको, रूपक अलंकार है, कान्हा कान्हा दो वर्ड एक बार आएंगे, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, हरिल हारिल है, कड़ुई ककड़ी है, अनुप्रास अलंकार के उदाहरण मिलेंगे आपको यहाँ पर। फिर अनेक स्थानों पर अनुप्रास अलंकार मिल गए, ब्रज भाषा मिल गई, वियोग श्रृंगार रस मिल गया, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार मिल गया।
तो काव्य सौंदर्य की ये सारी विशेषताएं आपको पता चल गई यहाँ पर। तो टोटल आपका चैप्टर हो गया कंप्लीट। यानी कि अब आप जब एक एक पद की एक्सप्लेनेशन को ध्यान से पढ़ेंगे, ध्यान से सुनेंगे, तो अपने आप आपको सारा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। और मेरे को नहीं लगता कोई भी क्वेश्चन आप छोड़ पाओ, कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछे और आपको ना आता हो। आइए आगे एमसीक्यू भी डिस्कस कर लेते हैं। Class 10 की प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप कुछ देखना चाहें, समझना चाहें तो ज़रूर देखें। फटाफट से आंसर कीजिए। चलिए, इस पद में गोपियों, इस पद अब जो है बीच बीच में से आपको ये क्वेश्चन पूछ लिए जाएं अगर पैराग्राफ देकर, तो इस पद में जो गोपियां हैं हारिल की लकड़ी किसे कहती हैं, किस पद में? जब आप थर्ड पैराग्राफ पढ़ोगे, हमारे हरील हरी हारिल की लकड़ी है ना, तो गोपियों ने हारिल की लकड़ी किसे कहा था? उन्होंने श्री कृष्ण को कहा था। गोपियों को उद्धव द्वारा दिया गया योग संदेश कैसा प्रतीत होता है बताइए? कड़वी ककड़ी के समान। अब ये मत समझना कि खीरा ककड़ी एक समान होते हैं, खीरे पे टिक कर आए, कुछ ऐसे भी होते हैं, तो कड़वी ककड़ी अगर पाठ को ध्यान से समझोगे तो। हारिल पक्षी अपने पंजे में सदैव क्या दबाए रहता है बच्चों, जल्दी से बताइए। जी हाँ, एक लकड़ी। तिन्ही लै सोंपो में किसकी ओर संकेत किया गया है? उद्धव की ओर। ओके, हमारे हरी हमारे हरी हारिल की लकड़ी में कौन सा अलंकार है? अभी आपको बताया मैंने, अनुप्रास अलंकार। चलिए आइए आगे भी डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर। उद्धव श्री कृष्ण का कौन सा संदेश लेकर आए थे बताइए? जो उद्धव थे वो श्री कृष्ण का, जब आप सेकंड पद पढ़ेंगे मन की मन ही मांझ रही, तो उद्धव श्री कृष्ण का कौन सा संदेश लाए थे? योग संदेश। ठीक है, गोपियां दुखी क्यों थी बच्चों? उद्धव के आने के कारण दुखी थी? नहीं, वो श्री कृष्ण के समक्ष अपना प्रेम ना प्रकट कर पाने के कारण दुखी थी। श्री कृष्ण कहाँ चले गए थे बच्चों? अयोध्या गए थे, काशी गए थे, प्रयागराज गए थे, मथुरा गए थे? मथुरा। ओके, श्री कृष्ण ने किस मर्यादा का पालन नहीं किया था? प्रेम की मर्यादा का पालन। ओके, विरह की ज्वाला में जलती गोपियों का क्या विश्वास था कि श्री कृष्ण उनके पास अवश्य आएंगे। चलिए अगला डिस्कस कर लेते हैं। जब आप पहला पद पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा इस पद में गोपियों द्वारा उद्धव को क्या कहा जाता है। बड़भागी, पहला ही है, भाग्यशाली। श्री कृष्ण की विरह अग्नि में किन्हें जलना पड़ रहा है बच्चों? गोपियों को। गोपियों ने अपनी तुलना किससे की है? जी हाँ, गुड़ से चिपटी चींटियों से। कृष्ण की संगति में रहकर भी कौन उनके प्रेम से अछूते रहे बताइए? उद्धव। गोपियां स्वयं को क्या समझती हैं? अबला, भोली बाली, है ना, तो अबला पे टिक करेंगे। आगे है गोपियां किसके प्रेम में आसक्त हो गई? तो गोपियां कृष्ण के प्रेम में आसक्त हो गई, मतलब डूब गई। ठीक है। श्री कृष्ण का योग संदेश लेकर कौन आए थे? आपको पता ही है, उद्धव आए थे। पहले के लोग कैसे होते थे बताई दिया, परोपकारी होते थे, दूसरों का भला करने वाले। हाँ, प्रस्तुत पद में किस शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है? तो इस जो काव्यांश में है, जब आप फोर्थ काव्यांश पढ़ेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा व्यंजना शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है। ओके। गोपियों के अनुसार सच्चा राय धर्म क्या होता है? प्रजा को बिल्कुल ना सताना, प्रजा के कष्टों का निवारण करना, प्रजा के हित में कार्य करना, उपर्युक्त सभी होता है सच्चा राय धर्म। अब आगे डिस्कस कर लेते हैं जो पिछले सालों में पूछे गए हैं प्रश्न उत्तर। गोपियों के अनुसार किसने राजनीति की शिक्षा प्राप्त कर ली है? श्री कृष्ण ने। सूरदास के पद के आधार पर बताइए कि गोपियों ने व्यंग्य कसते हुए किसे भाग्यशाली कहा है? जी हाँ, उद्धव को। गोपियां उद्धव के योग संदेश को सुन योग को किसके लिए उपयुक्त बताती हैं? तो गोपियां अस्थिर मन वाले लोगों के लिए योग को उपयुक्त बताती हैं। गोपियों को कड़वी ककड़ी के समान क्या प्रतीत हो रहा था बच्चों? योग का संदेश। सूतो ब्याधि हमको ले आए पंक्ति में ब्याधि किसे कहा गया है? जी हाँ, योग साधना को। मधुकर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? उद्धव के लिए। गोपियां क्या प्राप्त करना चाहती हैं? अपना मन प्राप्त करना चाहती हैं। उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई है? आप ही बताइए, कमल के पत्ते से। गोपियों को श्री कृष्ण का व्यवहार कैसा प्रतीत होता है बच्चों? छलपूर्ण। किसने मर्यादा, प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन किया है? जी हाँ, कृष्ण जी ने। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे हमने अभ्यास भी करवा लिया, माइंड मैप के जरिए चार पदों को भी समझा दिया। अब हर पद की एक्सप्लेनेशन को सुनना हो तो नीचे Class 10 की प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको चैप्टर मिल जाएगा सूरदास के पद। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना दोस्तों के साथ, और वीडियो अगर पसंद आई हो कमेंट भी कर दीजिएगा, और कुछ ना समझ में आया हो तब भी कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर तो आप नए होंगे नहीं, और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और बेल आइकन हिट कर दीजिए। लेकिन दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। Okay, good bye.